सो हे गाइस, कैसे हो? आज मैं आपके लिए लाया हूँ 21 फीट बाय 30 फीट का एक House plan. तो चलिए देखते हैं मैंने इस प्लान को कैसे तैयार किया हुआ है और इसमें क्या क्या आपको मिलेगा, ये सब आगे आपको पता चलने वाला है। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसका आउटर वॉल ड्रॉ कर रहा हूँ। सो भाई लोग, मैंने पिछले वीडियो में आपको basic building parts and components के बारे में बताया था। इस वीडियो में आपको requirements of a good buildings इसके बारे में मैं बताऊंगा। Requirement of a good building इसके लिस्ट में पहले नंबर पे आता है स्ट्रेंथ एंड ड्यूरेबिलिटी, आपका अच्छा होना चाहिए। Second dimension stabilities, third building economics, fourth comfort and convenience, five resistance to dampness, sixth safety against fire, seven thermal and sound insulations, 8 natural air and light, 9 durability, second security, 11th and last prevention against termites। ये सब गुड बिल्डिंग्स की रिक्वायरमेंट्स होती है। तो देखिए, मैं इस प्लान का ऑलमोस्ट मैंने पार्ट्स कंप्लीट कर चुका हूँ। अब मैं इसका स्टेयरकेस का प्रोविज़न कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे बहुत ही अच्छा स्टेयरकेस का यहाँ पे डिज़ाइन मैंने बनाया हुआ है। यूनिक स्टेयरकेस का यहाँ पे प्रोविज़न किया हुआ है। तो ये आपके घर को अच्छा लुक देगा एंड आपके स्पेस को भी बचाएगा। जो भी भाई ये वीडियो देख रहा है, अगर आप सिविल इंजीनियर हो तो आपके लिए भी, फ्रेशर सिविल इंजीनियर हो तो आपके लिए भी ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा। और अगर आप घर बनवाने के पर्पस से ये वीडियोस देख रहे हो तो आपको भी बहुत हेल्प मिलेगा इस वीडियो में। ऐसे बहुत amazing and beautiful house plan मैं अपने चैनल पे अपलोड किया है, तो देखिए आपको बहुत हेल्प मिलेगा। तो अब मैं इसका ये कलर कर रहा हूँ। कलर होने के बाद से आपको अच्छे से ये दिखेगा। कलर होने के बाद मैं आपको इसका हाउस का पूरा डायमेंशन आपके साथ शेयर करूँगा। तो देखिए कैसे मैंने इस प्लान को तैयार किया हुआ है। ये आपको बहुत हेल्प मिलेगा इस वीडियो में गाइस। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना। मैं अपने वीडियोस को ज़्यादा एडिट नहीं करता हूँ गाइस, जैसा साउंड है वैसा डाल देता हूँ। मेरे को उतना मालूम भी नहीं है, तो इसके लिए सॉरी गाइस, मेरा वीडियो क्वालिटी भी उतना अच्छा नहीं होता है। तो चलिए अब मैं इसका डायमेंशन आपके साथ शेयर करता हूँ गाइस। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका मेन गेट से एंटर करेंगे तो अपना ये स्टेयर हॉल, इस अपना मेन गेट मैंने जो है उसको 5 फीट का रखा है।
एंड स्टेयर का जो लंबाई और चौड़ाई है वो 3 फीट रहेगा। यहाँ से अपना स्टेयर अप, ये स्टेयर हॉल अपना। उसके बाद से अपना बाथ कम लैट्रिन, जिसका साइज मैंने रखा है 6 फीट बाय 4 फीट 6 इंच का। उसके बाद से अपना ये बेडरूम, जिसका साइज मैंने रखा है 12 feet 6 inch by 9 feet 8 inch का। और इसे अटैच्ड एक बाथ कम लैट्रिन, जिसका साइज मैंने रखा है 4 फीट 8 इंच बाय 5 फीट का। उसके बाद से अपना ये second attached bath cum latrine, जिसका साइज मैंने रखा है 5 फीट 2 इंच बाय 5 फीट का। उसके बाद से अपना ये बेडरूम, जिसका साइज मैंने रखा है 10 feet 1 inch by 11 feet 4 inch का। And this is our dining cum kitchen. ये एक छोटा सा डाइनिंग एंड किचन है, लेकिन अच्छा ही है, जिसका साइज मैंने रखा है 12 फीट बाय 10 फीट 1 इंच। इतना स्पेस काफ़ी है आपके डाइनिंग एंड किचन के लिए। अगर आपको इसमें कुछ अच्छा नहीं लगे तो आप इसको इसमें करेक्शन भी कर सकते हो। जितना मेरे को नॉलेज है मैंने उतना आपको प्रोवाइड किया हुआ है। और ये है अपना पैसेज मैंने रखा है 4 फीट 9 इंच का। इतने में आराम से आपका पैसेज अच्छा ये एक। अगर आपको ये House plan अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe to my YouTube channel, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस लाता रहता हूं जो आपके House construction में बहुत हेल्पफुल होंगे और लाखों रुपए बचाएंगे। इस बिल्डिंग का कॉस्ट आएगा 10 to 12 lakhs and column size इसमें रखने हैं आपके 10 इंटू 12 इंच का। 16 mm का डोर 4 यूज़ करना है आपको। विंडो साइज आपका रहेगा 3 फीट 6 इंच इंटू 7 फीट का। एंड टॉयलेट का डोर साइज जो है आपका 2 feet 6 inch into 7 feet का। And window size 4 feet 5 inch, 3 feet 5 inch and 3 feet 4 inch, जो भी अच्छा लगे वो रख सकते हो। And ventilation size 2 feet into 1 feet का। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe my YouTube channel. तब तक के लिए मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में एक नए House plan के साथ। जय हिंद।